नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आप सारे लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, कई बार LAW स्टूडेंट्स हमसे पूछते हैं कि सर मैं बोलने में इतना फ्लुएंट नहीं हूँ, स्पीकिंग स्किल उस तरीके से नहीं है, तो क्या Advocacy का जो प्रोफेशन है क्या मेरे लिए है, क्या मैं Advocacy कर सकता हूँ? और बहुत सारे लोग डीमोटिवेट भी हो जाते हैं और कहते हैं कि मैं तो बोलने में ठीक नहीं हूँ तो advocate तो बन नहीं सकता। आज हम इसी मुद्दे पर बात करेंगे उन तमाम LAW स्टूडेंट्स के लिए जो इस तरीके का सोच रखते हैं। आज मैं क्लियरली आपको बताता हूं कि Advocacy का जो प्रोफेशन है वो एक टीम वर्क वाला प्रोफेशन है। मतलब ये हुआ कि एक वकील सिर्फ अकेला ये प्रोफेशन में सस्टेन नहीं कर सकते, इसके लिए आपको एक अच्छी टीम चाहिए। जैसे एग्जाम्पल की बात करते हैं, आप जितने भी बड़े वकील को देखते होंगे सारे वकीलों के पास एक अच्छी टीम होती है। क्या करता है टीम, उसके बारे में भी जरा बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो यदि कोई क्लाइंट आया है, उससे क्या फैक्ट्स पूछने हैं क्या नहीं पूछने हैं, सारे फैक्ट्स को एक जगह एक मेंबर होगा जो सब कुछ जॉट डाउन करेगा। दूसरा जो टीम है वो क्या करेगा, उस फैक्ट के बेसिस पे जो लीगल कॉम्प्लिकेशंस हैं उस लीगल कॉम्प्लिकेशंस पे रिसर्च करेगा और उस पार्टिकुलर फैक्ट से रिलेटेड जितने भी लॉज हैं उसको एक जगह इकट्ठा करेगा। उसके बाद तीसरा मेंबर क्या करेगा, तीसरा मेंबर के पास जब रॉ मटेरियल चला जाएगा, फैक्ट्स चले जाएंगे और उससे रिलेटेड जो लॉज हैं वो चले जाएंगे, तो वो ड्राफ्टिंग करेंगे, वो पिटिशंस को ड्राफ्ट करेंगे और उसके बाद ड्राफ्टिंग को अलग-अलग लेवल पे चेक किया जाएगा। बेसिक ड्राफ्टिंग तैयार हो गया, उसके बाद वो पूरा का पूरा फाइल सीनियर के पास भेजा जाएगा। वो सीनियर उसमें देखेंगे कि क्या गड़बड़ हुआ है, किस तरीके से इसको और इंप्रूव करना है, फैक्ट्स उनके पास है, रिसर्च उनके पास है, ड्राफ्टिंग का बेसिक उनके पास है, तो उस बेसिक ड्राफ्ट में एडवांसमेंट किया जाएगा। फिर ड्राफ्टिंग एक और लेवल पे चेक होगा और उसके बाद जाकर के ब्रीफिंग काउंसिल के पास जाएगा। ब्रीफिंग काउंसिल जो है वो क्या करेंगे, सारी चीज़ों को समझ लेंगे और उसके बाद जो सीनियर काउंसिल हैं जो आर्गुमेंट करेंगे उनको ब्रीफ करेंगे कि ये केस में ऐसा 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 चीज़ है, ये केस इन्वॉल्व है, ये लॉज इन्वॉल्व है, इस तरीके का केस इस हाईकोर्ट में आया था तो क्या हुआ था, सुप्रीम कोर्ट में आया था तो क्या हुआ था, वो सारा तरीके से उनको ब्रीफ करेंगे पाँच से दस मिनट में। और उसके बाद जाकर के जो आर्गुइंग काउंसिल है, जो आर्ग्यू करेंगे मैटर को, वो जब सेटिस्फाई हो जाएंगे तब केस कंप्लीट हो गया। उसके बाद जिस भी डेट को आर्गुमेंट होना है वो आर्ग्यू करेंगे। और यदि उनको लगता है कुछ चीज़ें और इसमें इंक्लूड किया जा सकता है तो फिर वो उस तरीके से डायरेक्शन देंगे और नीचे वाले जो लोग हैं वो उस पर्टिकुलर चीज़ को उसमें इनकॉर्पोरेट करेंगे। मतलब ये हायरार्की आपको इसलिए बताया गया ताकि आप अपने रोल को समझ सकें। कोई ज़रूरी नहीं है कि हर व्यक्ति आर्गुमेंट ही करे कोर्ट में जाकर के। आर्गुमेंट तो एक बात है, रिसर्च का वर्क है, वकील ही करते हैं क्योंकि दूसरे को समझ में नहीं आना। ड्राफ्टिंग का काम है, वकील ही करते हैं, दूसरे नहीं कर पाएंगे। लीगल लैंग्वेज बिल्कुल अलग है, हर व्यक्ति इसे ड्राफ्ट नहीं कर सकता, चाहे आपकी इंग्लिश कितनी ही अच्छी क्यों ना हो, नहीं कर सकते। लीगल लैंग्वेज जरूरी है, LAW की जानकारी जरूरी है। तो हम यहां देख रहे हैं कि रिसर्च का अलग काम है जो कि वकील ही करते हैं, ड्राफ्टिंग का काम है वो भी वकील ही करते हैं, ब्रीफिंग का काम है, ये भी वकील ही करते हैं। आर्गुइंग का काम है, वो भी वकील ही करते हैं। तो अलग अलग यहाँ पे स्टेक होल्डर्स हैं अलग अलग तरीके के वकील हैं। तो कुल मिलाकर के बात यह हुई, यदि आप बोलने में ठीक नहीं है, आपके स्पीकिंग स्किल नहीं है, तो इतने सारे और भी स्किल्स हैं, तो अपने स्किल को सर्च कीजिए। जहां पे आपको लगता है कि आप ये काम कर सकते हैं, आर्गुमेंट नहीं कर सकते रिसर्च कर सकते हैं, रिसर्च नहीं कर सकते ड्राफ्टिंग कर सकते हैं, ड्राफ्टिंग नहीं कर सकते हैं तो ब्रीफिंग कर सकते हैं, आप देख लीजिए और जो सही लगे उस हिसाब से अपने आप को ढालने का प्रयास कीजिए। तो कुल मिलाकर के ये बात हुई, यदि आप बोलने में अच्छे नहीं हैं, स्पीकिंग स्किल नहीं है, तो भी घबराने की बात नहीं है, और भी बहुत सारे काम होते हैं तो आप कर सकते हैं। आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपने जरूर कुछ नया सीखा होगा। यदि ऐसा है तो हमारे इस वीडियो को वाइडली शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरीके का ऑथेंटिक लीगल जानकारी आपके डोर स्टेप तक मैं पहुंचाता रहूं। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।